हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में आगे आपका होस्ट और दोस्त मुकेश सेने आप भी फटापट फटापट कोपी और पेन लेकर बैढ़ जाए फोन की स्क्रीन के सामने दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बैल आइकन को जुरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम नए वीडियो लगाएं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकें और सेसन को सेयर भी कीजिएगा सेसन सुरू करने से पहले आज के मोटिवेशनल कोर्ट की बात कर लेते हैं मोटिवेशनल कोर्ट है कि दुनिया के सबसे ज़्यादा सपने एक ही बात ने तोड़े है और वो कौन सी बात है लोग क्या कहेंगे हर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा काम सुरू करने से पहले यह बात जरूर माइंड में आती है कि अगर काम नहीं हो पाया तो लोग क्या कहेंगे और अगर काम हो भी गया तो लोग क्या कहेंगे पर एक बात मैं पूछता हूँ कौन है ये लोग जो आपको आपका हर एक काम करने से रोक रहे हैं आप मेनद करते रही है अब ये ना सोचें कोई कुछ नहीं कहेगा अगर आप सक्सिस हो जाते हो तो भी कुछ नहीं कहने वाला है और आप सक्सिस नहीं हो पाते हो तो भी कुछ नहीं कहने वाला है मेनद करना अपना काम है चली इछी अच्छी से सोच के साथ आज का सेशन सुरू करते हैं हमने Chapter 15 प्रैक्तर चुरू की थी कल हमने सिक्के की जितने भी सवाल थे वो सारे कर लिये थे आज अपन करने वाले हैं पासे से रिलेटेड जितने भी सवाल है आपके सामने जो डाइगराम बनावा है जो आपको पिक दिख रही है वो पासे की दिख रही है और आपने इस टाइब का भी पासा देखा है और आपने इस टाइब का भी पासा देखा है आपने दोनों टाइब के पासे देखे होंगे एक तो जो सकुनी मामा महा बारत में फेकता था वो वाला और एक अपन जो गेम खेलते टाइम यूज करते दोनों पास से आफ वाकिफ है और एक पासा आपने ऐसा भी देखा है जिस पर संख्याएं लिखी होती है एक तरफ एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह तक उसमें संख्याएं लिखी होती है आपने इस तरह का पासा भी देखा हुआ है तो अपन बात इन संख्याओं की करेंगे और अगर मालों संख्याओं नहीं लिखी हो पासे पर तो देखो जो डोट बने हुए है एक तरफ एक बना हुआ है एक तरफ दो, एक तरफ तीर, एक तरफ चार, एक तरफ पांच और एक तरफ चै इस तरह से ही डोट बने हुए होते हैं कुल मिलाके एक से छह तक संख्यां पासे पर होती है तो अपन बात इन्हीं संख्याओं की करेंगे देखिए क्या क्या सवाल बन सकते हैं पासे से प्राइक्ता का जो फोर्मला है वो याद रखें बार बार अपन क्यूशन में लिखेंगे नहीं पर जब भी एक्जाम में अगर क्यूशन करेंगे तो प्राइक्ता का फोर्मला जो भी है आप वो हर एक क्यूशन में लिखोगे पर यहां इतने सारे सवाल है तो अपन हर एक सभी संभोव पर नाम है उनकी संख्या कुल परयुशन क्या-कै बन सकते हैं हसा सबसे पहला जब पाश एक बार कता जाये कल हमने क्या था जसिखका एक बार उच्छान लागे दो बार उच्छान जाये और तीन बार उच्छान लागे यही तक सवाल देखिए जब अपन पासे को एक बार फेकता है तो पासे पर क्या-क्या नंबर गिर सकता है अपन जब लुडो का गेम खेलते हैं तो लुडो की गेम में क्या-क्या नंबर आ सकता है हो सकता है अपने एक आए हो सकता है अपने दो आए तीन चार पांच और छे इन में से कोई भी एक नंबर आ सकता है ठीक है तो हमारे पास प्रिणामों की संख्या कितनी हो जाती है यह 6 मैंने संख्याओं को काउंट करके लिखा है एक दो तीन ऐसे चार पांच और 6 यह वाला 6 नहीं है यह मैंने संख्याओं को काउंट करके लिखा है ठीक है तो प्रिणामों की संख्य कितनी हो जाएगी 6 क्योंकि एक से 6 तक कोई भी नंबर है वो पासे पर आ सकता है तो प्रिणामों की संख्या तो लिख दिया अपने एक से लगा कर 6 तक काउंट करके लिख दिया 6 ठीक है और ये भी समझाया था कि प्रिणामों को हमेशा इस ब्रेकेट के अंदर लिखा जाता है हमेशा ये वाला ब्रेकेट लगा हुआ होना चीए कुल प्रिणामों को अपन हमेशा इस मंजले ब्रेकेट या जिसे अपन मीडियेटर बोलते है या जिसे कव ब्रेकेट बोलते है इसके अंदर लिखा जाता है ठीक है तो इस ब्रेकेट के अंदर लिखा जाएगा तो मै पासे पर संख्या तीन आये इसकी प्राइक्तापन को निकालनी है तो जराध्यान से देखें पासे पर तीन आ कितनी बार सकता है पासे पर सिर्फ तीन है वो एक ही बार तो आ सकता है अगर मैं पूछू पासे पर छे कितनी बार आ सकता है तो छे एक ही बार तो आ सकता है अगर पूछा जाए कि पासे पर चार कितनी बार आ सकता है या दो कितनी बार आ सकता है तो सब नंबर है वो एक एक बार ही तो आ सकते है तो खुल मिला कि ये कि पासे पर ये जो संख्या त तो इस घटना के लिए संभावित परिणाम कितने हो जाएंगे एक क्योंकि एक ही बार तो आ सकता है ना तीन तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे इस घटना के नाम की तो घटना के नाम के लिए भी मैंने समझाया था कि अलफाबेट में आप A, B, C, D करके नाम घटनाओं क यह एक नहीं है यहाँ पर तीन है माना संख्या तीन आने की घटना एक वहाँ पर एक नहीं है यहाँ पर तीन कर सकते हैं तो माना संख्या तीन आने की घटना ए है घटना को अपने नाम दिया A, इसके बाद क्या होगा इसके बाद आगे देखें संभावित प्रेडाम क्या है एक ही होगा अच्छा तो फिर यहां यहां तीन ना करके यहां पर एक कर लेना क्योंकि यहां भी एक ही लिखा है फिर और यहां भी एक लिखा है तो इसे चापन यहां चेंज कर दें यहां संख्या तीन की जगे एक माल लेना वैसे प्राइक्ता सेम ही आएगी क्योंकि एक भी एक ही बार आ सकता है तीन भी एक ही बार आ सकता है चार भी एक ही बार आ सकता है तो कोई भी संख्या एक ही बार आ सकती है तो वहां तीन की जगे एक कर लेना आप लोग तो संख्या एक आए तो घटना को नाम अपन गैले 11 fix एक उपर अचार कर समभाई नीजें नीजे नीचे क्यों घटा या सी पांच आथा यह उक्षा उटकर उन्ड़ गाउ इसे पास से कि जब अपन ने वो एक पासा फेका और पासे पर कोई समसंख्या आए पासे पर समसंख्या आने की प्राइकता तो समसंख्या पहले तो घटना को नाम दे देते हैं कि घटना का नाम अपन ने भी दिया है, माना समसंख्या आने की घटना भी है, तो घटना भी के अनुकुल संभावित प्रणाम क्या क्या हो सकते हैं, वो देखें, देखिए, समसंख्या, समसंख्या क्या क्या है पासे पर, समसंख्या दो, ये भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, और छे, समसंख्या अ संबाईद परणाम कितने हो जाएंगे ? अब लिख सकते हो, एक बटे, दो, तीन से कट किया हुआ है, तीसरा सवाल क्या हो सकता है, तीसरा सवाल देखें, विसम सिंग क्या है, सेम क्यूशन है, इजीली हो सकता है, पहले गटना को नाम देजिना, गटना को नाम अपने सी दिया हुआ है, और गटना की संभावित प्र ऑचो सकता है तो इन तीनों म 때도 में से कोई भी एक नंबर यहाई विसम सेंग्या का बोला है कोई नंबर लिखा नहीं पिगा है तो ऐसी कोई संख्या जो सिर्फ खुद के पाड़े में ही आए यहां कौन-कौन सी ऐसी संख्या है जो खुद के पाड़े में आ रही है देखिए, दो सिर्फ खुद के पाड़े में आता है तीन, सिर्फ खुद के पाड़े में आता है चार, चार दो के पाड़े में आ रहा है तो चार को नहीं गिनेंगे पांच, पांच खुद के पाड़े में याता जिर्फ छे, छे दो के पाड़े में याता है और तीन के पाड़े में याता है अपने बात नहीं की, एक कहां गया फिर एक अभाजे संख्या में सामिल नहीं किया जाता है वैसे एक किसी के पाड़े में नहीं आता है फिर भी अपन एक को अभाजे संख्या में सामिल नहीं करते हैं अगर आपको पूछा जाए कि सबसे छोटी अभाजे संख्या कौन सी है तो दो अब आजे सिंक्या का बोला है अब आजे सिंक्या का तो दो तीन और पांच तो कुल मिला के प्रणाम किते हो गए तीन यहाँ पर भी तीन प्रणाम हुए गटना को नाम D दिया है संभाईत प्रणाम देखें दो तीन पांच इस इकल टू तीन अब देखें वही तीन इच्छ है प्राइकता हो जाएगी P D is equal to 3 बट इच्छ है कट करोगे तो वही एक बटे दो अगला सवाल क्या बन सकता है सम अभाज्य संख्या आए अभी अभी पीछे जो सवाल किया था क्यूशन नमबर 4 उसमें सिर्फ इतना ही था अभाज्य संख्या आए उसमें सिर्फ ये था अभाज्य संख्या आए इस बार एक नया वाड आग्या सम तो देखें उसमें और उसमें क्या फरक है पहले तो वह देखो अभाज्य संख्या आए तो अभाज्य संख्या कौन कौन सी थी दो था, तीन था और पाँच था अब ये बोल रहा है कि अबाज्य संक्या तो हई है उसमें वो सम होनी चाहिए सम अबाज्य संक्या तो आपके पास तीन अबाज्य संक्या लिखी हुई है इसमें से कौन सी सम संक्या है वही हमारा एंसर है दो सिर्फ एक ही तो है ना सम संख्या जो सम भी है और अबाज्य भी है और ये एक मातर संख्या है ये दो है वो एक मातर संख्या है जो सम होने के बाद भी अबाज्य है बाकी इसके लाबा ऐसी कोई भी सम संख्या नहीं है जो अबाज्य हो अगर आपको पूछा जाए कि ऐसी कौन सी सम संक्या है जो अबाज्य है या फिर ऐसी कौन सी संक्या जो सम होने के बावजूद भी अबाज्य है तो सिर्फ दो तो सम अबाज्य संक्या सिर्फ दो ही होता है जो सम भी होता है और अबाज्य भी होता है बाकी इसके अलावा कोई भी ऐसी संक्या नहीं है यह जो सम होने के बाद भी अबाजे हो ठीक है तो परिणाम कित्ते हो जाएंगे एक ही हुआ है दो कटना को नाम इदिया है संभाईत परिणाम एक ही होगा दो ठीक है यह परिणाम है और ये प्रणाम की संक्या है एक तो प्राइक्ता कित्ती हो जाएगी PE is equal to 1 upon 6 क्योंकि उपर आया संभाईत प्रणाम एक और नीचे लिखाया कुल प्रणाम इसी तरह से अगला सावाल क्या हो सकता है संक्या साथ आए छटा सावाल देखें संक्या साथ आए गटना को नाम दिया अपने F और संभाईत प्रणाम अपन देखते है क्या हो सकते हैं देखें पासे पर आपने कभी देखा है लुडो में कभी आपने देखा जब अपन गेम कहलते है तो कि अपन के पास साथ आजाए क्योंकि पासे में साथ होता ही नहीं है पासे में सिर्फ एक से छहते की तो नंबर होता है पासे में तो साथ आया ही नहीं है जब पासे में ही साथ नहीं है तो फिर पासा उचालते टाइम या पासा फेकते टाइम कैसे साथ गिर सकता या कैसे साथ आ सकता है तो ये तो पोसीबल ही नहीं है ना सा निश्यत घटना थी तो असम्भव घटना कि प्राइडाय wordt सब्सक्राइग in कि लगई जेए कि साथ आई यह इसकता ना प्रएक्ता कितनी हो-चाईगी संभाई परनाम उपर कुल परनाम नीचे चाराँ अर सामने चाहिए जीरो राक्ता हो-चाईगी संभाव घटना है punya तो ब्रएक्ता ओशनियुक्प उन्यख को यह ट्यूसार हाई गय centrally चक्यूंत 6 जब पासे तो परिणाम क्या-क्या बन सकते हैं देखें परिणाम बनेंगे कित्ते और क्या-क्या बनेंगे तो मीडियेटर के इंदर लिखेंगे और क्या-क्या होंगे देखो जब पासे को दो बार फेका है हमने तो सपोज पहली बार एक आया और दूसरी बार भी एक आ जाए पहली बार एक दूसरी बार दो आ जाए पहली बार एक दूसरी बार तीन एक चार एक पांच और इसी तरह से एक छे कोई भी आ सकता है या हो सकता है कि पासे पर पहली बार एक ना कर दो आए दो एक या दो दो या दो तीन इसी तरह से दो चार, दो पांस, दो चै ये भी तो हो सकता है कि दो पहले आए ही नहीं तीन पहले आजाए तो क्या क्या हो सकता है तीन एक, तीन दो तीन तीन, तीन चार, तीन पांच और तीन चै इसी तेरह से हो सकता है तीन ना आकर 4 आजाय पहले तो 4 1, 4 2, 4 3, 4 4, 4 5, 4 6 या फिर इसी भी ओसकता है कि 5 आज यह पहले हैं तो 5, 1, 5, 2 इस तरह से अपन लिख सकते हैं तो कुल मिला कि अपने पास इतने सारे संभव प्रणाम बनेंगे देखो मैंने जो लिखावा है वो आप समझ भी सकते हो वैसे ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं ये लिखने में और याद करने में एक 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 दो एक तीन एक चार एक पांच और एक च्छै इसी तरह से इस लाइन में दो एक दो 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 तीन करके लिखावा है तीन एक फिर चार एक चार दो चार तीन फिर पांच एक पांच दो पांच तीन और च्छै दो च्छै तीन ऐसे भी याद रख सकते हो और या फिर आप ये भी तो याद रख सकते हो कि सब्सक्राइब करेंगे इसे अपन एक परिणाम काउंट करेंगे इसे यह जो चोटे परिकेट यह दूसरा यह तीसरा यह चोथा यह क्योंकि अपने दो बार उच्छाला ना तो दो सब्सक्राइब करेंगे तो एक दो तीन चार पांच और छह च्छह एक लाइन में ऐसी च्छह लाइन है टोटल काउंट कर लो गित्ते हो जाएंगे तो काउंट किया अपन है तो टोटल हो रहे हैं यह 36 इसका मतब यह वाग कि जब अपन एक पासे को दो बार फेंकते हैं तो टोटल 36 सिक्स प्रिड़ाम बनेंगे अब इसके सवाल है वह बहुत इंट्रेसिंग सवाल बनेंगे इस nosy को दो बार उसल जाते है तो पहला सवाल क्या है दोनुव बार समान संख्यान आये जब अपने पास से को दो बार फेका पहली बार कोई संख्या आई फिर दूसरी बार कोई संख्या आई तो हमें सवाल ये दिया है कि दोनो बार समान संख्या आई इसकी प्रयक्ता निकालनी आपको तो पहले तो ये देखो इसके संभाईत प्रिणाम है कितने गटना को नाम मैंने ए दिया हुआ इस गटना को दो बार समान संख्या है दोनों बार तो समान संख्या कहा कहा दिख रही है तो थोड़ा द्यान से देखें 37 प्रिणामों में दोनों बार समान संख्या है देखो मुझे यहां दिख रही है एक एक, उसके बाद मुझे यहां भी दिख रहा है दो, दो, यह तीन, तीन, चार, चार, पांच, पांच, और छे, छे इसके अलावा आपको अगर कई दिख रहा है कि जहां दोनों संख्याएं समान हो मुझे नहीं लगता ऐसा और कोई प्रिणाम होगा एक, एक, दो, दो, तीन, तीन, चार, चार, पांच, पांच, और छे, छे टोटल प्रिणाम काउंट कर सकते हो एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे यही छे प्रिणाम है हाँ देखो यही छे प्रिणाम है तो संभाईत परणाम किते हो गए चैए सवाल क्या था सवाल समझ में आया होगा एक बार फिर से आप वीडियो देख ले ना आपको थोड़ा लगे तो सवाल ये था कि दोनों बार समान संख्या आए समान संख्या सिर्फ यही थी एक एक दो दो तीन तीन चार चार तीक है संभाईत परणाम चै और कुल परणाम है चत्तिस तो चै बटे चत्तिस चै से मैंने कट किया था एक बटे चै दूसरा सवाल क्या बना है दूसरा सवाल है पासे पर पर आप संख्याओं का योग साथ हो पाशे पर जो संख्याँ है उनका योग साथ होना ची ये दोनों को मिला कर गटना को नाम अपने दिया भी देखते हैं काउंट करते हैं कहां कहां पर आपको दोनों संख्याँ के योग साथ होता दिख रहा है तो देखते हैं पन देखो, एक एक साथ नहीं हुआ, एक दो साथ नहीं हुआ, एक तीन, एक चार, एक पाँच, एक छे, पहला प्रिणाम ये मिला, एक छे, ठीक है, फिर दो एक, दो दो चार होगा, दो तीन, पाँच होगा, दो चार छे, दो पाँच, साथ, यह हो गया, फिर और काउंट करो, जाओ देखो तीन चार ये भी सात होगा उसके बाद ये चार तीन इसका योग भी सात हो रहा है दोनों का योग और कोई आपको नमबर दिख रहा है इस लाइन में तो नहीं दिखा फिर पांच वाली लाइन में देखते हैं पांच दो ये भी है इसका भी योग सात हो रहा है उसके बाद उस लाइन में कोई नहीं दिख रहा है, फिर 6 वाले लाइन में देखते हैं, 6 और 1, 7, कितने बढ़ना हो गया है, संख्याओं का योग 7 होना चाहिए, 7 हो रहा है सब का, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है, अगर मान लो आपको ये टेबल नहीं बनानी हो, तो ब अपन 0 प्लस 7 तो लिख नहीं सकते हैं, क्यों कि 0 पासे में नहीं आता है, तो अपन 0 प्लस 7 न लिख कर, मैं इसे लिख रहा हूँ, 1 और 6 हो जाएगा 7, तो इसका उल्टा भी लिख दो, 6 और 1, ठीक है, अपन इसे लिख सकते हैं, 7 को 2, 5, देखो मैंने 1 की जगे 2 लिखा, तो 2, 5 लिख सकते हैं, तो इसका उल्टा भी लिख दो, 5, 2, अब 2 की जगे अपन 3 लिखते हैं, 3, 4, इसका उल्टा लिख दो, 4, 3, यही तो प्रिणाम आया थे, तो अपन ऐसे कर सकते हैं, आराम से, कि क्या क्या संभाईत प्रिणाम हो गए, 1, 6, 6, 1, कुल मिला के किते हैं प्राइकता किती हो जाएगी, 6, 34, वही एक बटे, 6, अगर मानलो यह सवाल होता, कि पासे पर प्राप संख्याओं का योग, पासे पर प्राप संख्याओं का योग किता हो, अगर मानलो आपको बोला जाए कि योग 8 हो, इसके प्राइकता निकालनी है आपको, तो 8 की टुक करते हैं तुकडे ? दो से तुकडे शुरू किए दो छह इसका उल्टा लिखदो छहता है दो कि बाद में डोकी जगह तीन तीन पाँच इसका उल्टा है या लिख सकते है है पाँच तीन ठीक है उसके बाद में तीन की जगए चार, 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 अब चार-चार का उल्टा मत लिखना, क्यूंकि चार-चार का उल्टा क्या होगा, वापस सार-चार ही होगा, और सेम परिणाम दो बार काउंट नहीं किये जाते, तो चार-चार को सिर्फ एक ही बार लिखना तो टोडल कितने बढ़ना हो जाएंगे पांच ऐसे गर सकते हैं ऐसे अगर मालो संख्याओं का योग नो दिया हो तो नो का आप कैसे करोगे जब संख्याओं का योग नो करना है तो अपन जीरो प्लस नो नहीं लिख सकते एक प्लस आठ भी नहीं लिख सकते क्योंकि आठ उस पर नहीं आता दो प्लस साथ भी नहीं लिख सकते क्योंकि साथ पासे पर नहीं आता तो अपन क्या करेंगे तीन और छे यहां से शुरू करेंगे तो 6-3 इसका उल्टा हो जाएगा फिर 3 की जगह 4-5 तो 5-4 इसका उल्टा हो जाएगा इसके अलावा अगर मालो इस 4 की जगह 5 लिखना तो 5-4 तो 5-4 तो अपन अल्रेडी लिख चुके है ना तो ये दुबारा नहीं लिखा जाएगा इस तरह से ये सवाल किये जा सकते हाराम से अगला सवाल है पासे पर पराप संख्याओं का योग 13 हो गटना को नाम अपने सी दिया है अब संख्याओं का योग 13 का हो सकता है देखो सबसे चोटा परिणाम कौन सा है इसमें सबसे चोटा परिणाम कौन सा है एक एक ये वाला सबसे चोटा परिणाम है और सबसे बड़ा परिणाम कौन सा है चह जो सबसे लास्ट में आ रहा है ये सबसे पहले आ रहा है और ये सबसे लास्ट में आ रहा है इसका योग गिता होगा दो और इसका योग गिता होगा बारा ये तो होगा तो सबसे चोटे वाले प्रिणाम का योग हो रहा दो और सबसे बड़े वाले प्रिणाम का योग हो रहा बार है तो तेरे तो होई नहीं सकता सबसे चोटे वाले प्रिणाम का योग हो रहा दो और सबसे बड़े वाले प्रिणाम का योग हो रहा बार है तो तेरह कहां से हो सकता है तेरह तो होई नहीं सकता ना तो नहीं तेरह योग नहीं हो सकता आप यह लिख सकते हैं या फिर आप एड़ करके भी देख सकते हो सबी नंबर को पर बहुत लंबा हो जाएगा सब नंबर को एड़ करने जाएंगे तो तो आप आराम से देख सकते हो 6,1,7,6,2,8,9,10,11,12 ये लास नमबर बारा आ रहा है इसका योग तो बारे से ज़्याद़ योग होई नहीं सकता तो फिर संभाईत प्रणाम किता हो जाएगा जब योग तेरा होई नहीं सकता तो संभाईत प्रणाम किता हो जाएगा संभाईत प्रणाम हो जाएगा जीरो कैसे क्योंकि योग होई नहीं सकता तो ये तो एक असंभाईत प्रणाम है इंपोसिबल इवेंट है तो इसका कोई संभाईत प्रणाम नहीं होगा तो अपल नहीं सकते हैं प्राइक्ट प्रीक्तर प्राइक्ट हो प्राइक्षयसे प्राइज क्चितिकी होने का मतलब हो गया, कि वो तीन के पाड़े में आना जी है, पहले तो क्या करना हैfight, पासय पर जो संख्याइं आई है Angela centuries, अब जो योग का एंस्वर है, जैसे की ठीन और पांच को जुड़ा, तो आठ हो रहा है, तो जो भी आपका योग आया है, आपको यह दойтиर रहा रहा है कि नहीं आ रहा है आपको यह देखना पहले तो योग करना है योग 3 चे यह कहां आपको उने में का मतलब यह हुआ देखे आ अशकर दो छहां भी योग 3-क Sunder में आए वैपङछ लेगे positive aupad 2 1 या 1 2 3 हो रहा है 3 के पाड़े में 3 आएगा फिर ये नहीं आएगा ये भी नहीं है 1 5 6 होता है 3 के पाड़े में आजाएगा 6 ऐसी और कोई संख्या है वैसे तो जो आपने उपर सरकल किया है वो निचे आएगी उसका उल्टा 1 2 तो 2 1 भी है तो पांच एक भी आएगा मैंने उसका उल्टाई डायरेक्ट यहां पर सरकल कर दिया इसके अलावा और नंबर काउंट करो दूसरी लाइन में दो दो तो कौन-कौन से परिणाम हुए थे एक बार आपसे देखना परिणाम थे एक दो फिर एक पांच दूसरी लाइन में कौन-कौन सा था दो एक तीन होता है योग फिर ये भी नहीं है ये भी नहीं ये हो जाएगा चार दो च्छे हो जाएगा दो पांच दो च्छे आट होगा इसके लवा ये हो जाएगा तीन तीन च्छे हो रहा है तो तीन के पाड़े में आएगा उसके लवा कुन सा हो रहा है ये हो जाएगा च्छे तीन नो हो जाएगा तो चार वाले लेन में देखें यह हो जाएगा चार दो यह भी छे हो रहा है हो फिर चार पांच नो यह भी तीन के पाड़े में आएगा उसके बाद में यह तीन के पाड़े में आएगा पांच एक छे उसके बाद में यह और कौन सा निचे की लेन में देखें छे तीन नो य पर किस तरह से हमारे पास यह इतने सारे नंबर जो है है वह सारे हो जाएंगे तो देखो यह नंबर है कौन-कौन से यह लिखे हैं यह यही जू परिणाम थे वह सारे थे count करके देख सकते हो है कितने total 12 होंगे तो संबैद में आपो किसंगे होगी 12 है और राइक तक्या हो जाएगी 12 बटे 36 आप cut करोगे 12 से ही cut कर दो तो 13 अपना answer आजाएगा next question क्या है पासे पर कम से कम एक बार 5 आए पासे पर कम से कम एक बार 5 देखो कल भी यह सवाल आया था यह word आया था कुछसा यह मैंने सिक्के के सवालों में भी यह word जो आया था मैंने यूज करवाया था कम से कम और अधिक से अधिक और यहाँ पर भी मैंने यह यूज करा word और यह बहुत important होता है यह word का na question में ठीक है पासे पर कम से कम एक बार पाँच आए यह सवाल अलग हो गया कम से कम अगर word को हटा दिया जाए तो सवाल बदल जाएगा ठीक है देखो मतलब क्या है वो भी मैंने समझाया था फिर भी एक बार और समझ लेते है कि इसका मतलब क्या है देखो जब हमें सवाल में कम से कम दिया हो तब अपन क्या करते हैं जादा वाली चीजों को सामिल करते हैं या जो अधिक वाली चीजे हैं उनको सामिल करते हैं और अगर हमें सवाल में अधिक से अधिक दिया हो तब अपन कम वाली चीजों को सामिल कर लेते हैं मतलब उल्टा किया जाता है जब ये वर्ड आ जाता है तो कम से कम हो तो अधिक वाली चीज़े और अधिक से अधिक हो तो कम वाली चीज़ों को सामिल कर लिया जाता है तो पहले तो ये देखते हैं कि पांच आ कितनी बार सकता है वैसे पांच हमने कितनी बार फेका है दो बार तो पांच भी तो कितनी बार आ सकता है भी जब अपने पांच दो बार फेका कि पासा जब अपने फेंका ही दो बार है तो हो सकता है पांच आया ही नहीं मतलब जीरो बार हो सकता है पांच एक बार आये और हो सकता है पांच दो बार है सवाल क्या है कम से कम एक बार कम से कम एक बार तो यह रहा एक मतलब जहां जहां पांच एक बार आया है, वो आप सामिल करी लोगे जहां जहां पांच एक बार आया है, वो तो आपको सामिल करना ही है साती सात, जहां पांच दो बार आया है, वो भी सामिल करना है क्यों ऐसा? क्योंकि वर्ड क्या आया है? कम से कम और जब कम से कम word आता है तो अपन अधिक वाली चीज़े भी सामिल करते हैं अगर यह ज़्यादा से ज़्यादा लिखा होता तो अपन कम वाली चीज़ों को सामिल करते हैं पर यहां word है कम से कम तो अपन जहां 5 एक बार आया है वो भी count करोगे जहां 5 दो बार आया है वो भी count करोगे तो ऐसे कितने परिणाम है वो देखते हैं देखो 5 एक बार इस line में है कौँशी line है देखो इस line में 5 या इस पूरी line में ही 5 या 5 है या भी 5 है या भी 5 है या भी 5 है या भी 5 है और या भी 5 है इस लाइन में भी पाँच है ये जो परिणाम आ रहा है न ये ये परिणाम इसमें देखो पाँच दो बार आ रहा है बाकी सब में एक एक बार है तो एक एक बार आया है वो भी काउंट करना है जा दो बार आया है वो भी काउंट करना है हाँ गिना वो सिर्फ एक ही लाइन में जाएगा मतलब या तो चाहो तो आप उसे इस लाइन में काउंट कर लो चाहो उसे इस लाइन में काउंट कर लो गिना इस पांच पांच को एक ही बार है दोनों बारा ऐसा नहीं है कि आप नीचे से काउंट कर रहो तो भी काउंट कर र और ये नीचे वाला 11 है, टोटल प्रेडाम हो रहा है, 11 है, देखो, कौन कौन से हैं, वो भी मैंने समझा दिया, ये वाले प्रेडाम है वो, सारे वही है, देखो, एक, पांच, दो, पांच, तीन, पांच, चार, पांच, और पांच, क्योंकि वहां दोनों बार आया है, तो कम से कम वर्डा है, इसलिए अपन दोनों बार वाले को सामिल कर रहे हैं, तो टोटल प्रेडाम होगे 11 है, और प्राइक तक किती हो जाएगी, 11 बटे, 36, ये मने कुछ एक सवाल आपके लिए दिये, टेबल मैंने आपको बना कर दिये, कुल प्रेडाम मैंने आपको बना कर दि ये वाला सवाल एक बार थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ मैं इस सवाल में, योग अधिक से अधिक चार हो, जब अधिक से अधिक वर्ड आया हो तो अपन कम वाली चीजों को सामिल कर लेंगे, योग वेसे हो कितना सकता है पासे पर जो अंकार हैं, देखो मैंने बताया है हमें दिया है, योग चार होना चाहिए, अधिक से अधिक योग चार होना चाहिए, तो देखो मैंने चार पर सरकल कर दिया है, अब जब वर्ड अधिक से अधिक दिया है, तो अपन क्या करेंगे, कम वाली चीजों को सामिल कर लेंगे, मतलब जहां योग तीन हो रहा है, वह आज के सेशन में इतना ही। एक फॉर्मुला है, वो भी साथ साथ में देखते जाए। फॉर्मुला क्या है? कल भी अपने सिक्के के लिए भी पढ़ा था। फॉर्मुला था सिक्के के लिए दो की गातन। सिक्के के लिए फॉर्मुला था ये, दो की गातन। जहांपर N क्या था? मैं सिक्कों की संख्या बूलू तो भी सही है, या फिर मैं ये बूलू सिक्कों की उच्छाल तो भी सही है ठीक है? वैसे ही आज पासी के लिए भी फॉर्मुला जो है कि हमें पता कैसे चलेगा, हमें याद कैसे रहेगा कि कितने प्रिणाम बनेंगे? जैसे हमने सिक्के के लिए किया था, दो की गात N, N की जगे एक, दो, तीन, चार रखते जाएंगे तो हमारा एंसर आता जाएगा कि वैं इत्ते प्रिणाम बनेंगे. तो वैसे ही, पासी के लिए चैकी गात N, के लिए एक बार सॉल करके देखते हैं, अगर मान लो पासे को एक बार फेका जाए, तो N की जगे पर कितना को एक, और चैकी गात एक कितना होगा? चै, अगर पासे को दो बार उचला जाए, दो बार फेका जाए, तो चै की गाह दो कु कैसे खोलेंगे अपन 6 गुणा 6 तो टोटल कित्ता हो गया 6 गुणा 6 चतीस देखो 36 ही परेणाव बने थे जब आपने पासे को दो बार फेका था अगर मान लो यही पासे को अपन 3 बार फेकते हैं तो कितने परेणाव बनेंगे 6 की गा 3, N की जिगा 3 रखो 6 गुणा, 6 गुणा, 6 गुणा करवाओगे तो टोटल हो जाएगा 216 प्रेड़ाम बनेंगे लेकिन पूछा नहीं जाता है 3 बार के लिए फिर भी एक बार आप याद रखें MCQ में ये पूछा जा सकता है अगर पासे को तीन बार फेका जाए तो प्रेड़ाम की संक्या कितनी होगी ठीक है बाकी सवाल ऐसे बनके नहीं आएगा आज के सेशन में इतना ही तब तक के लिए घन्यवाद